आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में कैसे हैं आप मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे बहुत अच्छे होंगे और मस्थ होंगे आज आप देखी रहें पारे होंगे कि मेरी स्क्रीन पर धेर सारी आपको बची भी ओल देखरी होगी तो चाहे तो इस तरह से ते सारी color भी यूज कर सकते हैं मैं इसमें से दो या तीन ही color यूज करने वाली हूँ चलो चलते हैं अपने design की तरफ यह देखेगा इस तरीक से मैंने ये 4 color अपने चूज किये हैं जिसमें से मेरा white में रहेगा उसके बाद मैं white के बाद जो भी मुझे ये color अच्छे लगेंगे उसमें मैं use करते जाओंगे और आपको ये design मैं बताने वाली हूँ चलिए चलते हैं design की तरफ ये देखेगा मैंने white color से अपना बाउटर बना लिया है और बाउटर के बाद मैंने इसमें एक उल्टी और एक सीधी दो सलाई निकाल चुकी हूँ design जो है मेरा ये दो-दो फंदों के multiple चलेगा और आप इसमें दो इफंदे अपने extra भी रख सकते हैं design को बनाने के लिए एक उल्टी और एक सीधी दो रोर निकाल चुकी हूँ तीसरी सीधी रोर निकाल रही हूँ और पूर्ट रोव भी मैं उल्टी निकाल लोगी दोनों रोर निकाल लेती हूँ उसके बाद फिर आपको मैं design बनाना बताती हूँ किस तरह से बनेगा इसी तरह से आपको भी करना है बाउडर के बाद अपनी चार रो निकालनी है दो उल्टी और दो सीधी ठीक है चलो बना लेते इनको इस तरीक से यह देखेगा चार रो के बाद इसमें मैंने अपना सेकंड कलर लगा लिया है जो मेरा इस तरह से करते वे पूरी रो हमारी कंप्लीट हो जाएगी यह देखेगा एक बार बता देते हूं ताकि आप अच्छे समझाए यह एक साइड से लिया एक बड़ा गाला पेटा और दो फंदों का एक बनाएंगे इस तरीक से लाष्ट फंदा है इसको भी सिद्धाइ बना लें ठीक है अब इसके उल्टी रो है और यह डिजान के हमारे सिक्स द्रोव है चार हमने सीधी बनाई फिप्ट वाझी में अबना लगाया और यह सिक्स थै पहले वाला फंदा है कि इसको मैं उल्टा बना लूं यहां पर उतारेंगे ठीक है और इसमें से हम धागा अपनी तरफ लेके आएंगे और इन दोनों फंदों का एक करेंगे सिर्फ यह ध्यान रखना है आपको ठीक है एक भरोड बताती हूं यह देखेगा जो बीच वाला फंदा है दागा आगे तरफ लेके जाएंगे यह आगे तरफ जो यह बीच वाला फंदा है इसको हम उतारेंगे यह ऐसे इसके बीच में से धागा अपनी साइट लाएंगे और दो फंदों का एक बना देंगे उल्टा ठ लेगे पिरिगा ही डाग आका आगे यह बीच वाले फंदे को निकालन इसके बीच में से इधर लेक्व में पाइए आईगों जाएंगे यह दोपंदों का एक करते हैं इसलिपए है पूरी मिदा करेंगे ह। दाखा आगे करेंगे बीच वाला फंदा उतारा साब में किस अ और दो गा एक किया, चलेगा, कर लेते हैं, अब यह देखेगा, यह 6 रो बन चुकी है, 4 यह और 2 यह, अब इसमें 4 रो अपनी वाइट बनाएंगे, और वाइट 4 रो निकालने के बाद, फिर से हम इसमें color change करेंगे, तो यह वाइट रो में निकाल लेती हूं 4 लटी और सीधी दो लटी और दो सीधी इस तरीक से छीजिए सैड़ से सीधी लटी साइड से लटी चार रो बना के कम्पलीट करती हूं वाइट कलर की फिर आपको मैं दूसरा कलर लगाए दिखाती हूं कि चलो करते हैं इसको अब यहां से देखेंगा यह चारो में ने वाइट बना लिए उसके बाद मैंने अपना यह धड़ वाला कलर लगा दिया है थड़ कलर से भी हम सेम यह दो रो रिपीट करेंगे अपने यह देखेगा पहले वाले एक फंदा सीधा बनाया यह जो थड़ वाला फंदा है हमारा यहांस की साइड से निकाल लेंगे ऐसे क्योंकि डिजैन जो है हमारा दो दो फंदों के मलकी पर चलेगा एक बर उपर से कम करेंगे ठीक है इसमें अभी फंदा बढ़ा तो हम उल्टे वाली रो में इसको भी कम कर देंगे यह देखेंगा आप एक बर ऐसे निकाला दो फंदे बीच में से ओपर से लपेटेंगे और दो का एक बनाएंगे अब यहां पर तीन फंदे बना रहे हैं लेकिन इसको भी कि हम कम कर देंगे उल्टी वाली रों ऐसे ठीक है यह देखेगा इस तरीके से बहुत सिंपल सा डीजान है लेकिन बहुत ज़्यादे सुन्दर लगता है आप चाहिए तो इससे दो कलर में भी बनाना लेकिन मुलिटी कलर में बहुत ज़्यादा खुपसूरत लगता है इस कि चलिए का पूरी रोग को इसी तरह से करते हैं कि यह ऐसे बना लेतने पूरी रोग यह देखेगा इस तरीक से अब इसकी उल्टी साइड है उल्टी साइड भी हम सेम रिपीट करेंगे जिसे हमने पहले बता था फिर भी मापको थोड़ा सा बता देती हुँ है पहले वाल पूरी को यहां से वाल बा цен के उल्टा बना लेंगे सक्कों कि यहां से यथा का देखेगा दूसरी साइड है मारा जो यह पीच वाला पहंदा है यहला वाला इसको बैदा होक्त ने-चैंगे है ब्रिफंधों घांगे और करेंगे है यहां पर यहां पर यहां म मारे यहां प और दो फंदोगा एक करेंगे इस तरीक से अब मुझे लगता है कि आपको अच्छे से मैंने समझा दिया होगा अगर बाई चांस फिर भी आपको कोई कुछ लगे तो आप मुझे कोमेंट करना मैं आपको दुबारा से बता दूँए ठीक है यह इस तरीक से यह देखेगा धा आगे कि बीच में से लेके आई हूं यह देखो यह है यहां पर ऐसे इसके बीच में से इसे इधर अपने साइड लेकर आई हूं आज दो फंदोगा एक कर रहे हूं बहुत ज्यादे बता हूंगी तो मेरी वीडियो लंबी होगी ठीक है अब आप पुरी रोग को ऐसे ही हम ठीक है चलिएगा करते हैं पूरी रोग को यह देखेगा इस तरीक से आप इसमें हम चार रोग फिर से वाइट निकाल लेंगे उसके बाद दूसरा कलर चेंज करेंगे इसी तरह से जब हम यह चेंज करेंगे तो इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह का यह देखेगा इसका अगर आपको यह मेरे जैन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करना शेर करना और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना वीडियो तेखने के लिए थैंक यू अगर कोई गलती हुए तो उसके लिए सोरी मिलते है नेस्ट वीडियो में, बाई